नमस्कार, मैं हूं Hanuman Poonia और आप देख रहे हैं Aapni News. कोरोना वायरस को लेकर जागरूकता काफ़ी तेज़ हो चुकी है। गांव-गांव के अंदर लोग इसके प्रति जागरूक हो रहे हैं, वहीं ग्राम पंचायत भी इसके लिए आगे आई है। फिलहाल हम यहां पहुंचे हैं गोसाईयाना गांव के अंदर। राजस्थान सीमा से से सटा हुआ ये गांव है और यहाँ पर भी गांव के अंदर ग्राम पंचायत और गांव के जो युवा क्लब है उसके सहयोग से ग्रामीणों को जागरूक किया जा रहा है। वहीं गांव के जो युवा है, ग्रामीण जो महिलाएं हैं, बुजुर्ग हैं, उनको मास्क वितरित किए जा रहे हैं। तो इसको लेकर गांव के सरपंच विनोद बिश्नोई हमारे साथ हैं, उनसे हम बात करते हैं। जी सरपंच साहब, क्या मुहिम थी आज आपकी आपके गांव के अंदर ही?
ये जैसा कि सुनने में आ रहा है, हम सोशल मीडिया में, टेलीविज़न में देख रहे हैं कि भारत के अलावा अन्य देश है जो कि एक महामारी से पीड़ित है। इस पर मोदी जी ने कल परसों जो कहा था कि लोगों को इसके प्रति जागरूक होना चाहिए, तो मैंने अपने गांव में ये मुहिम चलाई है। हर गांव में घर घर मास्क बांटे जाएंगे, लोगों को इसके लिए जागरूक किया जाएगा और कल जो कर्फ्यू का है वो उसके लिए लोगों को मोटिवेट किया जाएगा कि घर से बाहर ना निकलें, कहीं पर चार या पांच आदमी से ज़्यादा, तीन या चार आदमी से ज़्यादा इकट्ठे ना हों और कोई इसी तरह के कोई प्रोग्राम है जिसमें कई लोग इकट्ठे होते हों, उस, उस तरह के प्रोग्राम है वो कैंसिल किया जाए। और डॉक्टरों को भी कहा गया है कि किसी तरह की कोई अगर किसी के छोटी मोटी बीमारी है तो उसको तुरंत इलाज करवाया जाए और इस पर सभी ध्यान दिया जाए। तो मैं गांव वालों से भी इसके सहयोग के लिए, मोदी जी के सहयोग के लिए और इस महामारी से जो लोग पीड़ित हैं और जो महामारी जो एक अन्य देशों में विकराल रूप धारण कर चुकी है, उसके लिए मैं सरपंच साथियों से और गांव के जनप्रतिनिधियों से भी, अन्य गांव के लोगों से भी अपील करूंगा कि हमारे गांव में जो इस तरह का जो ये मुहिम चलाई गई है, इसी तरह अन्य पंचायतें भी इस तरह की मुहिम चलाएं।
जी बिल्कुल, ये कह रहे हैं कि अन्य गांव के अंदर भी ऐसी मुहिम चलनी चाहिए और विशेष तौर पर युवाओं का इसमें काफ़ी सहयोग है। ग्रामीण युवा जो है इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं, लोगों को, बुजुर्गों को उनमें जागरूकता पैदा कर रहे हैं। तो युवा क्लब के सदस्य जो प्रधान है हमारे साथ हैं रमेश। रमेश जी, आज आपके गांव के अंदर इस तरह से ग्राम पंचायत के सहयोग से आपने ये काम किया है, आप जो दूसरे गाँव के लोग हैं उनके लिए क्या संदेश देना चाहोगे?
पहले तो मैं मेरी ग्राम पंचायत और सरपंच का धन्यवाद करता हूं जो कि उन्होंने यह मुहिम चलाई है। पहले इनका यह सोच है कि अगर इंसान स्वस्थ होगा तभी कुछ कर पाएगा। और मैं सभी पंचायतों से अनुरोध करता हूं कि जो हमारे गांव की पंचायत ने यह मुहिम चलाई है, सभी लोग यह मुहिम चलाए और घर घर में मास्क और वितरित करें ताकि अपने गांव के लोग सुरक्षित और स्वस्थ रहे।
बिल्कुल, ये इस तरह का कैंपेनिंग यहाँ पर ग्रामीण एरिया में राजस्थान सीमा से सटे हुए गांव के अंदर भी यहाँ पर ये पहुँच चुकी है। जागरूक किया जा रहा है कोरोना वायरस के प्रति और इसको लेकर आपणी न्यूज़ भी पूरी लगातार खबरें दिखा रही है कि किस तरह से इससे बचा जा सकता है। जो जागरूकता जहाँ पर भी इस तरह के कार्यक्रम होते हैं उसको भी लगातार आपको दिखा रहे हैं। बने रहिए Aapni News के साथ।